बच्चो अब हम उदारण 24 को हल करेंगे यहां पर हमें जो संख्याइं दी हुई है वो है 92 और 107 आप देख रहा हैं यह दोनों संख्याइं पहले वाले उदारणों से थोड़ी सी अलग है यहां पर एक संख्या 100 से छोटी है और दूसरी संख्या 100 से बड़ी है यानि एक इसलिए हम इस सवाल के लिए मारेंगे कि इस संख्याओं का आधार 100 है अब हम यहां लिखें संख्या और उसका विच्छन आधार 100 से पहली वाली संख्या 92 है और आप देख रहे हैं कि 92 सो से आर्ट कम है तो यहां पर हम विच्छन रेड लिखेंगे इसे प्राप्ट करने के लिए आप लिख सकते हैं कि 92-92 रिंड-100 जो आपको रिंड-8 के बराबर मिलता है इस तरह से आप विशलन का निर्धारण कर सकते हैं तो आप देख रहे हैं 92 संख्या के लिए विशलन रिंड-8 है वैसे ही दूसरी संख्या जो 107 है 100 से इ से देखना है कि उत्तर का दाहिना भाग जो विशलनों का गुणा होता है 8-7 गुणा 56 होगा और इसका मतलब है कि इसको आपको पुरी संख्या जो हमिलेगी जितने सेक्ड़े 1000 और 10,000 मिलेंगे यह कुल इसको जो भी संख्या मिलेगी आप उसको कुल सेक्ड़ा कैसा इतने सेक्ड़े हमें मिले उस पूरी संख्या में से आपको 56 को 56 को खटाना पड़ेगा और बाये हिस्से को प्राप्त करने के लिए आप जानते हैं कि विशलन में हम इन दोनों को योग कर दे यह एक संख्या पहली वाली संख्या में दूसरी संख्या के जोड़े तो 92 में आप सा 99 ही मिलेगा तो यह जो 99 हम को प्राप्त हुआ वह हमारे उत्तर का बाया भाग है मतलब कुल सेक्ड़े को दिखाता है तो 6 इकाईयां पांस दहाईयां यह कुल 56 ही और 99 सेक्ड़े हमें प्राप्त हुए अब वास्तो वीक उत्तर प्राप्त करने के लिए हमें इस 9900 की पुर आप एक संख्या है 6 बढ़ाते हैं तो 10 में से 6 के 4 आपको मिलेगा या आप चाहें तो इससे 9 करें 9 में से 5 आप घटाएं तो आप कह सकते हैं आपको 4 मिला और फिर एक यहां कम होगा और आपको मिलेगा 98 इस तरह से जो आपको संख्या मिलेगी